हिमाचल के इतिहास में इतना, इतनी भयानक तबाही इसके पहले कभी हुई नहीं है। अब तक 330 लोग मर चुके हैं और 35 लोग लापता हैं। बारह हजार घर तबाह हो चुके, गिर चुके हैं। तकरीबन तेरह हजार करोड़ का नुकसान हो चुका है। बड़े बड़े हवाई ये जो हाईवे थे, बने थे, वो बिल्कुल पानी को उससे ऐसे बह गए हैं कि, कि उनका पता ही नहीं चल रहा कि हैं कहाँ। हर तरफ जितने भी क्षेत्र हैं, चाहे अपर हिमाचल हो चाहे लोअर हिमाचल हो, हर तरफ जो है बारिश ने ऐसी तबाही मचाई है कि आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। पचहत्तर हजार टूरिस्ट फंसे थे और सत्रह हजार गाड़ियां उनकी, जिनको हिमाचल सरकार ने 48 घंटे के भीतर सुरक्षित निकाल लिया। लाहौल स्पीति के चंद्रताल में साढ़े चार हजार मीटर की ऊंचाई पर 300 पर्यटक फंसे थे, उनको सुरक्षित हिमाचल सरकार ने निकाल लिया। पूरी पूरी रात मुख्यमंत्री सुक्खू जी, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री, सारे मंत्री रात रात भर उन्होंने बारिश में जुट के और सारे अधिकारियों ने मिलके और कर्मचारियों ने मिलके इन सबको निकाला। राज्य सरकार अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रही है, लेकिन तबाही रुकने का नाम नहीं ले रही। पहले जो है सात से पंद्रह जुलाई तक बारिश हुई, उसके बाद दस से चौदह अगस्त के बीच, और अभी चल रही है। अपर हिमाचल बचा हुआ था, अपर हिमाचल में भी भयानक तबाही आ गई बारिश से, बादल फटने से सब जगह। सेब का सीजन चल रहा, किसानों की फसल बिल्कुल बागवानों की तैयार है, लेकिन उसको लाने के रास्ते नहीं है।